आपका नाम क्या हुआ?
मेरा नाम अनुराग ओझा है,
कहाँ से आप?
मैं नवादा Bihar से हूँ।
अच्छा, आपने यहाँ Nalanda आकर ये दस दिन का जो कोर्स किया, आपका अनुभव कैसा रहा?
अनुभव तो मैं शब्दों में बयान नहीं कर सकता, ठीक है। अनुभव ये है कि जो फर्स्ट टाइम लाइफ में पहली बार मैंने खुद को जाना है। अभी तक जो इंसान खुद को दर्पण में देखता था, आईने में देखता था, वो पहली बार इंसान बंद आंखों से खुद को देखा है। ये experience है मेरा।
अपना शरीर पर पूरे।
शरीर पर पूरा, मन पर पूरा, समाज पर पूरा। मतलब ये एक ऐसी उपासना पद्धति है जिससे आप एक जगह पे बैठे पूरी दुनिया का भ्रमण, अपने मस्तिष्क का भ्रमण, अपने शरीर का भ्रमण, अपने इच्छाओं का भ्रमण, अपने अइच्छाओं का भ्रमण, सब कुछ आप नैतिक मूल्य से बैठे बैठे कर सकते हो।
आप अपने माता पिता को बताना चाहेंगे vipassana के बारे में, और क्या उनको आप सजेस्ट करेंगे vipassana करें?
मैं सजेस्ट नहीं करूंगा, मैं उनसे हाथ जोड़ के आग्रह करूंगा, मैं आग्रह करूंगा, विनती करूंगा, क्योंकि मेरी माताजी शारीरिक रूप से कष्ट में है, उनके शरीर में थोड़ा कष्ट है और वो मेडिकल साइंस पे विश्वास करती है, करना भी चाहिए, मेडिकल साइंस पे सबको विश्वास है, दवा दारू पे सब विश्वास करते हैं। लेकिन मैं अपनी माता जी को एक बार ये तो ज़रूर कहूँगा कि आप दस दिन अपने जीवन का एक बार vipassana को दे के देखिए, शायद आपके जीवन से दवा ही निकल जाए हमेशा के लिए।
हम्म, आपने जैसे कहा कि वो दवा और वो विज्ञान को मानती हैं, तो जैसे ये vipassana है, ये भी तो ये भी तो एक साइंस है माइंड और मैटर का, ये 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 भी तो एक साइंस ही है। इसमें हम लोग
देखिए, बिल्कुल आप सही बोल रहे हैं, ये साइंस है, लेकिन ये साइंस ना फिजिकल साइंस नहीं है, ये मेंटल साइंस है, ये स्पिरिचुअल साइंस है। ये साइंस जो है ना सबके पल्ले में नहीं पड़ता, ये वही सीख पाएगा जिसके मन में खुद का नियंत्रण हो या जिसके मन में ये अभिलाषा हो कि मैं अपने मन को नियंत्रण करूं। दवा क्या है? दवा ये उठाया, दवा मैं खा लिया, दवा अपना काम कर रहा है, मैं कुछ नहीं कर रहा हूँ। लेकिन vipassana में मैं जब आसन पे बैठता हूँ तो मैं स्वयं पे खुद से काम कर रहा हूँ। मुझे बाहरी भौतिक जीवन में जीवन से कोई मेटेरियलिस्टिक वर्ल्ड से कोई नाता नहीं।
हम्म,
प्रबुद्ध हो जाना, बुद्ध हो जाना, यही vipassana है।
आपको क्या लगता है कि किसी को कोई गंदी आदत है या फिर कोई एडिक्शन है, किसी चीज़ की लत है, तो क्या vipassana करने से वो छूट सकती है?
मुझे तो ये लगता है कि इस जीवन में ऐसी कोई बुरी और अच्छी चीज है ही नहीं जो vipassana से अछूती है। Vipassana से अछूता कुछ भी नहीं है। इस प्राणी मात्र, इस दुनिया में, इस ब्रह्मांड में जो भी प्राणी है वो vipassana का हिस्सा है। चाहे वो कीड़ा मकोड़ा, जीव जंतु, प्राणी कोई क्यों ना हो, वो एक vipassana का हिस्सा है। क्योंकि जिस जिस प्राणी में मन है, मस्तिष्क है, वो vipassana कर सकता है।
अच्छा, एक और बात मैं पूछना चाहूँगा आपसे, जैसे आप दस दिन पहले अगर आप किसी एक इंसान के बारे में बात करें जिससे आपको घृणा आती थी, आपको उससे नफरत था, आप, आप, आपका उससे झगड़ा था या फिर आपका उसके प्रति बहुत ज़्यादा द्वेष था, अगर अभी दस दिन बात करने के बाद आप उस इंसान के बारे में सोचते हैं तो आपको अंदर से कैसा भाव आता है?
देखिए, प्रैक्टिकली मैं बताऊं तो Vipassana एक ऐसी पद्धति है, एक ऐसा धारा है ना कि एक ये गंगा का धारा है जो लगातार निर्मल तौर पे बहता जा रहा है। आप एक बार हाथ धोने से मन पवित्र नहीं कर सकते। ये प्रैक्टिस है, ये ऐसी प्रैक्टिस है जिसको आपको साधक बन के करना होगा, लंबे समय तक करना होगा। आप इसके पीछे समय दोगे, Vipassana आपको सारे कष्ट, सारे सुख दुख सबसे मुक्त कर देगा। तो मैं ये, ये तो नहीं कहूँगा कि मेरी ये पहली बार है, मैं पहली बार के रूप में साधक के रूप में आया हूँ, तो ऐसा तो नहीं है कि मेरे अंदर की सारी संवेदनाओं पे मेरा नियंत्रण हो गया है, नहीं, मेरे अप सारे इमोशंस पे कंट्रोल हो गया है। I am not going in that much, but मैं ये ज़रूर बोलना चाहूँगा ना कि हाँ, जिस इंसान पे पहले मुझे गुस्सा आता था ना, अब मैं जब उस इंसान से मिलूंगा ना तो मेरे मन में गुस्सा आएगा, लेकिन मैं उस गुस्से के बारे में सोचूंगा कि गुस्सा क्यों आ रहा है, इसका अर्थ क्या है, इस ये निरार्थक है गुस्सा। चाहे मैं मुझे किसी के ऊपर मोह ही क्यों ना आ रहा है, मुझे कोई भी भावना क्यों ना आ रही है, मैं उसे एकदम प्रैक्टिकली देखने की कोशिश कर सकता हूँ। मैं ये नहीं बोल रहा कि मैं प्रैक्टिकली देख लूँगा, लेकिन मैं अब कोशिश कर सकता हूँ। I am on that way, रास्ता का आरंभ हो चुका है सफ़र का, और ये मंजिल धीरे धीरे प्रैक्टिस करते करते पहु-, मिल जाएगी।
और आपका यहाँ का रहन सहन, यहाँ का की व्यवस्था कैसी थी Nalanda Vipassana की? अंतिम सवाल।
हम्म, अंतिम सवाल, last but not the least, जो आप ये पूछ रहे हो ना, सबसे पहले बात तो कि यहाँ सब कुछ निःशुल्क है, सब कुछ सेवा भाव से आपको दिया जा रहा है। जल हो, जल हो, ये ऐसा स्वच्छ वातावरण हो, पेड़ पौधे, ये संसारिक बस ऐसा एकांत वास का जगह जहाँ आपके लिए स्वच्छ जल है, स्वच्छ खाना है, और स्वच्छ खाना ऐसा कि ना उसमें तेल है उतना, ना उसमें मसाला है, सात्विक भोजन, जो आहार हमारे पौराणिक भारत में लोग लिया करते थे, वो आहार, वो आहार जो आपको मन की, आपको, आपके मन को कभी विचलित ही नहीं करेगा। आहार वो है जो आपके शरीर को बस पोषण दे, ये आहार वो नहीं है जो आपके मन को पोषण दे। मन को पोषण देने वाला आहार भांति भांति के आहार, मुझे पूड़ी चाहिए, मुझे रसमलाई चाहिए, मुझे मीट खाना है, मुझे नॉनवेज खाना है, छोला भटूरा, सीसीडी, सीसीडी जाना है, बर्गर किंग जाना है, वो नहीं है ये।
वो चलता।
ये है कि आप अपने शरीर को जीवित रहने के लिए जो भोजन मिल रहा है, और यहाँ की जो व्यवस्था है अति उत्तम, अति उत्तम, अति उत्तम, श्रेष्ठ है, श्रेष्ठ है। और निःशुल्क भाव से जब आपको कुछ भी सेवा भाव से निःशुल्क में मिल रहा है तो आप कोई भी नहीं होते उसमें बुराइयां निकालने वाले। आप बुराई निकालने के हकदार तभी हैं जब आप उसके लिए, if you are paying for something then you have right to ask question. If हाँ, अगर आप उसके लिए कुछ भी नहीं दे रहे, लेकिन यहाँ के साधक को लोग घंटी बला बजा बजा के आइए भोजन ग्रहण कीजिए, आइए चलिए ध्यान कीजिए, अब इसका समय हो गया है, उसका समय हो गया है, मतलब हम लोगों को पाला जा रहा है। और इस इस पद्धति में पाला जा रहा है कि आप खुद को पहचानिए। ये कितना महा, मतलब मैं क्या बोलूँ, साधुवाद का काम है, साधुवाद का काम है। Vipassana के सारे सदस्यों को, यहाँ के जितने मेंबर्स हैं, दुनिया में Vipassana के जितने सदस्य हैं, जितने साधक हैं, हम आप जितने लोग बैठे हैं, सबको मेरे ओर से प्रणाम है, नमन है। और बहुत बहुत करके सबसे बड़ा प्रणाम मुझे goenka जी को करना है, उनके चरणों में मुझे नमन करना है। वो महापुरुष महापुरुष हैं। और हमारे आचार्य महोदय, मैं उनका नाम तो नहीं जानता, उनको ही मेरा हृदय के गहराइयों से चरण स्पर्श, धन्यवाद, साधुवाद।